sbg global से पैसा withdrawal करने के लिए इस video में मैं बीजीवीटी का सहारा लेने वाला हूं और koinbazar exchange application की मदद से बजाने वाला हूं। एक बात तो आपको पता होगा कि sbg global से हम डायरेक्टली पेटीएम, गूगल पे, फोन पे पर पैसा ट्रांसफर नहीं कर सकते हैं। हमें अपने एसबीजी को रुपए में कन्वर्ट करना पड़ेगा। इसको कन्वर्ट करने के लिए हमें koinbazar exchange application का जरूरत पड़ेगा। एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक koinbazar application में अकाउंट नहीं क्रिएट किया है तो मेरे यह video देखकर आप अपना अकाउंट क्रिएट कर लीजिए।
सबसे पहले तो हमें sbg global application को ओपन करना है। ओपन करने के बाद में हमें नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर एक विड्रॉ का ऑप्शन होगा। अब हमें इस विड्रॉ के ऑप्शन पर क्लिक करके ये पॉपअप्स होगा, तो अब हमें इसे कट कर देना है। कट करने के बाद में बेनिफिशियरी पैनल के ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो नीचे स्क्रॉल करेंगे तो सेलेक्ट कॉइन का ऑप्शन होगा। अब हमें यहाँ पर क्लिक करके बीजीवीटी का जो ऑप्शन हो रहा है यहाँ पर हमें क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद में अब हमें यहाँ पर एक एड्रेस पेस्ट करना पड़ेगा रिसीवर्स एड्रेस में। ये एड्रेस जो है हमारा koinbazar application में मिलेगा। तो koinbazar application को ओपन करके वैलेट के ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। फिर यहाँ पर हमें ऊपर जो है सर्च करना है बीजीवीटी। चलिए हम यहाँ पर सर्च कर लेते हैं। फिर यहाँ पर एक डिपॉजिट का ऑप्शन होगा, तो मुझे डिपॉजिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर बीएनबी स्मार्ट चेन को सिलेक्ट करके अब ये एड्रेस जो दिखाई दे रहा है, अब हमें यहाँ कॉपी के ऑप्शन पर क्लिक करके इस एड्रेस को हमें कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में अब हमें यहाँ पर फिर से sbg global application को ओपन करके रिसीवर्स एड्रेस में जो अभी हमने कॉपी किया था उसको हमें यहाँ पर पेस्ट करके ओटीपी मोड में हमें अपना मोबाइल जो है सेलेक्ट कर लेना है। फिर उसके बाद में सबमिट के ऑप्शन पर हमें क्लिक कर देना है। अब हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, तो अब हमें वही ओटीपी जो है यहाँ पर एंटर करके सबमिट के ऑप्शन पर हमें क्लिक करना पड़ेगा। चलिए सबमिट के ऑप्शन पर मैं क्लिक करता हूँ तो ये हमारा अकाउंट जो है सक्सेसफुली एडेड हो जाएगा। तो अब मुझे यहाँ पर क्लोज के ऑप्शन पर क्लिक करके withdrawal पैनल के ऑप्शन पर फिर से हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो फिर से हमें पॉपअप्स होगा, तो अब हमें इसे कट करके नीचे स्क्रॉल करेंगे तो हमें यहाँ पर सेलेक्ट रिसीवर्स एड्रेस पर हमें क्लिक करना है। फिर बीजीवीटी का ऑप्शन होगा, तो अब हमें यहाँ पर क्लिक करके अब हमारा जो है अमाउंट यहाँ पर एंटर करने के लिए बोला जाएगा। चलिए हमारे पास 51.79 एसबीजी है, तो अब हमें अमाउंट में 51 एसबीजी जो है एंटर करना पड़ेगा। 51 एंटर करने के बाद में ओटीपी मोड पर क्लिक करके हम अपना मोबाइल जो है यहाँ पर से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में सबमिट के ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे। जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो फिर से हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। अब हमें वही ओटीपी जो है यहाँ पर एंटर करके सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये हमारा जो है फिर से पॉपअप होगा। अब हमें इस पॉपअप को कट कर देना है। कट करने के बाद में हमें इसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना है। चलिए स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा withdrawal सक्सेसफुली हो गया है 51 एसबीजी का। अब हमें इसको क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद में अब हमें sbg global का कोई काम नहीं है। अब हमें koinbazar application में काम करना पड़ेगा। चलिए koinbazar application को मैं ओपन करता हूँ। फिर वैलेट के ऑप्शन पर क्लिक करूंगा तो आप यहाँ पर रिफ्रेश करते जाइएगा। 15-20 मिनट के बाद में आपका यहाँ पर बीजीवीटी का ऑप्शन जो है यहाँ पर शो होने लगेगा। अब यहाँ पर शो हो रहा है तो अब हमें इसको इस बीजीबीटी को रुपए में कन्वर्ट करना पड़ेगा। रुपए में कन्वर्ट करने के लिए अब हमें यहाँ मार्केट का जो ऑप्शन देख रहे हैं यहाँ पर क्लिक करके सर्च वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अब हमें यहाँ पर बीजीबीटी जो है सेलेक्ट कर लेना पड़ेगा। बीजीबीटी आईएनआर का ऑप्शन होगा तो अब हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना पड़ेगा। सेलेक्ट करने के बाद में अब हमें यहाँ बाई और सेल का ऑप्शन होगा, तो सबसे पहले हमें यहाँ पर जो देख रहे हैं सेल के ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। चलिए सेल के ऑप्शन पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर देखिए दो ऑप्शन हो रहा है, एक रेड कलर में एक ग्रीन कलर में। अब ये जो रेड कलर वाला शो हो रहा है ना वो सेल का जो है प्राइस हो रहा है और ये ग्रीन वाला ऑप्शन हो रहा है ये बाई का प्राइस हो रहा है। देखिए अभी हमें तुरंत ही बेचना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, खरीदने वाले के दाम पर बेचना पड़ेगा, तभी हम तुरंत ही सेल कर पाएंगे। जैसा कि अभी देख रहे हैं कि कोई ऐसा व्यक्ति है जो हमारा यहाँ पर zero point zero one four two rupees में खरीदना चाहता है बीजीबीटी को, तो अब हमें zero point one zero point zero one four two rupees में बेचना पड़ेगा। और अगर आपको अपने दाम पर बेचना है तो आप कोई भी दाम यहाँ पर एंटर कर सकते हैं, लेकिन अभी हमें तुरंत बेचना है तो अब हमें zero point zero four one four two enter करके अब हमें अमाउंट में जितना यहाँ पर बीजीबीटी शो हो रहा है अब हमें उतना बीजीबीटी यहाँ पर एंटर कर देना पड़ेगा, हंड्रेड परसेंट कर देना पड़ेगा। करने के बाद में अब हमें यहाँ पर सेल का ऑप्शन जो देख रहे हैं अब हमें इसी सेल के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही सेल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो ये ऑर्डर हमारा सक्सेसफुली हो जाएगा। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर से अब बैक आना पड़ेगा ना। चलिए बैक आ जाते हैं। तो अभी ये देखिए हमारा बीजीबीटी सेल हो चुका है। बैक आएंगे तो फिर यहाँ वैलेट के ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे तो रिफ्रेश करते जाएंगे। तो कुछ देर बाद रिफ्रेश करने के बाद में हमारा यहाँ पर बैलेंस शो होने लगेगा, आईएनआर में हमारा पैसा शो होने लगेगा। अब इस आईएनआर को बैंक अकाउंट में विड्रॉ करने के लिए हमें यहाँ विड्रॉ के ऑप्शन पर जो देख रहे हैं इस विड्रॉ के ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। फिर इसके बाद में हमें ओके कर देना है, इसी बैंक अकाउंट पर लेना चाहते हैं तो ओके पर क्लिक कर देंगे। फिर उसके बाद में अमाउंट में जो है अपना अमाउंट एंटर कर देंगे जितना हम withdrawal करना चाहते हैं। एंटर करने के बाद में सेंड ओटीपी का जो ऑप्शन देख रहे हैं हमें यहाँ पर क्लिक कर देना पड़ेगा। तो हमारे रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर एक ओटीपी जाएगा। जैसा कि आ गया है तो हम इस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करके विड्रॉ फियाट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ओके का यहाँ पर ऑप्शन होगा। अब हमें अपना जीमेल आईडी जो है ओपन करना पड़ेगा। चलिए जीमेल आईडी ओपन कर लेता हूँ। तो यहाँ पर एक रिक्वेस्ट आएगा तो कंफर्म का, अब हमें यहाँ पर कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही हम कंफर्म के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो फिर से हम यहाँ पर अपना जो है कोइन बाजार एप्लीकेशन को ओपन कर लेंगे। तो अब यहाँ पर हमारा जो है ये पैसा कुछ देर में हमारा डिडक्ट हो जाएगा, लगभग आधा घंटा लगेगा। तो आधे घंटे के बाद में ये हमारा पैसा डिडक्ट हो जाएगा। फिर हमें अपना बैंक अकाउंट चेक करना है तो बैंक अकाउंट में हमारा पैसा जो है क्रेडिट कर दिया जाएगा। ध्यान रखिएगा मेरी बात को कि आपको यहाँ पर आधा घंटा लगेगा ये पैसा आपके बैंक अकाउंट में रिसीव होने में।
देखो इस video में मैंने पूरा अच्छे तरीके से जो प्रोसेस था आसानी तरीके से आपको समझा दिया है। अगर अब भी आपके दिमाग में डाउट है तो आप मुझे Instagram पर मैसेज कर सकते हैं, जो कि आईडी at the rate Arvind Raj zero one है।